नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel teacher express पर। Teachers express एक सफर मंजिल की ओर। तो दोस्तों आज हम जो टॉपिक लेकर के आपके सामने आए हैं जिसका नाम है एनसीएफ 2005। एनसीएफ 2005 यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2000, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा। इससे बहुत ही ज़्यादा दोस्तों क्वेश्चन आते हैं, सभी को पता है। बिल्कुल इस बार जो आपका ऑनलाइन एग्जाम हुआ था उसमें भर भर के क्वेश्चन इससे आए हुए थे। तो बिल्कुल आप जो भी क्वेश्चन यहाँ से, इससे बाहर कुछ नहीं आएगा, जैसा कि यहाँ पर लिखा भी है। क्या लिखा है भाई, एनसीएफ 2005 15 नंबर का आ-, आना तय भाई। तो बिल्कुल जितना भी नंबर आएगा इससे बाहर नहीं आएगा, कुल मिला के चाहे 2 नंबर आए, चाहे 5 नंबर आए, चाहे 10 नंबर आए, इससे बाहर आपका नहीं आएगा कुल मिला के। तो बस ये बताना था। तो चलिए भाई एक वन बाय वन करके देख लेते हैं, पॉइंट करके दिया है भाई इसमें। तो बात करते हैं दोस्तों राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा जो आपकी है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा। यहाँ पर दोस्तों पाठ्यचर्या की लिखा है तो आप मिसप्रिंट हो गया, कोई बात नहीं। राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 यानी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, फ्रेमवर्क जो होता है दोस्तों, तो इसमें क्या होता है ये आप दोस्तों यहाँ पर हम बात करने वाले हैं। ये एक प्रकार का दस्तावेज होता है दोस्तों। ये है क्या एनसीएफ? एनसीएफ ये है दोस्तों कि हमारे जो राष्ट्र की यानी देश की शिक्षा जो है उसका नमूना किस प्रकार से होना चाहिए, यानी किस प्रकार से बालकों को पढ़ाया जाए, किस प्रकार से बालक को, किस मेथड को अपनाए टीचर, जिससे, अ, बेहतर तरीके से बालक को समझ में आए और भाई बालक सीखे तो बो-, बोझ की तरीके से शिक्षा को न सीखे। तो इसका जो एक नमूना तैयार किया फिर वही है भाई, बिल्कुल इसका कहने का मतलब हुआ। और दोस्तों जो 2005 है, इससे पहले भी आपका एनसीएफ आ चुका है। तो एनसीएफ सबसे पहले आपका 75 में आया था, यानी 1975 में आया था। फिर आपका कत-, 88 में आया था। कब आया था? 88 में आया था। 19 भाई लगा लेना, ये मैं सोचना कि 88 में, तो 1975 में आया, 1988 में आया, फिर 2000 में आया था, 2000 में आया था। फिर, फिर ये दोस्तों आपका जो आपके सामने अभी तक आप पढ़ रहे हैं यानी 2005, एनसीएफ 2005 अब पढ़ रहे हैं भाई। अभी तक फिर आ जाता है, लेकिन दोस्तों ये कोरोना के चलते मुझे लगता नहीं हो पाया। तो राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 आपके सामने, तो सभी लोग बिल्कुल इसके बारे में जो भी पॉइंट है, पॉइंट देख लेते हैं, क्योंकि यही सारे पॉइंट आपको वहां एग्जाम में देखने को मिलने वाले हैं। ठीक है, तो क्या बात कही गई है, पांच मार्गदर्शी सिद्धांत की बात कही गई इसमें भाई। जो आपकी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा है उसमें पांच मार्गदर्शी सिद्धांत, जहां से क्वेश्चन बनते ही बनते, ध्यान देना भाई। कह रहा ज्ञान को विद्यालय के बाहरी जीवन से जोड़ना चाहिए, यानी दोस्तों जो ज्ञान है, जो भी ज्ञान प्रोवाइड किया जा रहा है, अधिगम कराया जा रहा है, ऐसा नहीं उसको किताबी कीड़ा बना दिया जाए बालक को, उसको क्या है बाहरी जीवन से यानी उसके एनवायरनमेंट से कोरिलेट करके जोड़ना चाहिए। इससे बालक चीजों को बेहतर तरीके से समझेगा, समझेगा, चिंतन करेगा, विचार करेगा और उसका जो सीखा गया ज्ञान होगा क्या होगा, स्टेबल होगा, स्थायी होगा। ठीक है, अध्ययन रटन प्रणाली से मुक्त हो, यानी जो भी चीजें उसको सिखाई जाए ऐसा नहीं कि वो रटे, यानी रोट लर्निंग को अवॉइड किया गया यहाँ भी। और अभी, अ, जब इससे, इसके बाद दोस्तों एनईपी जब पढ़ाई जाएगी हालांकि इससे पहले एनईपी पढ़ा चुके हैं, लेकिन फिर जब एनईपी पढ़ाएंगे वहां भी दोस्तों एनईपी में भी क्या है, एनईपी में भी दोस्तों रट-, रोट लर्निंग को अवॉइड किया गया है, मतलब जो नकारा गया कि भाई रोट लर्निंग बिल्कुल नहीं कराना है, रटन प्रणाली नहीं कर देना भाई, ठीक है। फिर नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कह रहा है पाठचर्या का इस तरह का समर्थन हो कि वह चौमुखी विकास को मुहैया करा सके, यानी प्र-, जो भी पाठचर्या का नियोजन किया जाए। इसीलिए दोस्तों एनसीएफ आता है कि किस प्रकार की पाठचर्या हमारे देश की होनी चाहिए जिससे बालक जो है जिस भी क्षेत्र में जो कुछ करना चाहे तो उसको आसानी से चीजें अचीव कर सके। और दोस्तों जो सीखा हुआ ज्ञान भी ऐसा नहीं कि वो रट कर चीजें सीखे और अपना अनुभवात्मक ज्ञान मिले उसको, जिससे चीजों को बेहतर कर सके, ठीक है। तो पाठचर्या का इस तरह से समर्थन हो कि बालक किस प्रकार से विकास हो, चहुमुखी विकास हो। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कह रहा है परीक्षा को अपेक्षाकृत अधिक लचीला बनाना और कक्षा को गत-, गतिविधियों से जोड़ना। नेक्स्ट पॉइंट आपको क्या कह रहा है, परीक्षा को अपेक्षाकृत अधिक लचीला बनाना। अब इसका मतलब ये लचीला बनाना, लचीला, अ, बनाना दोस्तों, लचीला वर्ड इतना मजबूत है, ये कहता है कि जो परीक्षाएं दोस्तों, मान लीजिए सपोज that आप ये साल में एक बार परीक्षा ले रहे हैं, साल में एक बार परीक्षा ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं हो सकता है बालक क्या भाई हो सकता है नकल करके पास कर गया हो, तो आप आकलन नहीं कर पाएंगे ना कि हो सक-, बालक के अंदर कितना इंप्रूवमेंट हुआ, क्या सीखा बालक ने, आप नहीं समझ पाएंगे। तो इसलिए कह रहा अपेक्षाकृत लचीला बनाना चाहिए। लचीला का मतलब जब भी समय समय पर आपको लगे तो आपको परीक्षा को जो है आयोजित करवा दें, बिल्कुल करवाना चाहिए। इससे लचीला का मतलब जिस हिसाब से रिक्वायर, लचीला वर्ड का मतलब होता है दोस्तों जिस हिसाब से रिक्वायर हो उसके अकॉर्डिंग चीजें करना, लचीला का मतलब यही होता है। और कक्षा, अ, को गतिविधियों से जोड़ना चाहिए, यानी जो भी एक्टिविटी कराई जाए एक्टिविटी के साथ कराई जाए, मतलब जो ऐसे क्रियाकलाप कराए जाएं। और जैसे मान लीजिए आप कोई चीज़ पढ़ा रहे हैं, अ, मान लीजिए सपोज that आप जोड़ पढ़ा रहे हैं, दो, दो प्लस, अ, फाइव होता है, तो ए, ये जो आपका लिखा है गतिविधि से जोड़ने का मतलब ये हुआ, तो आप इसी तरीके से दोस्तों मान लीजिए सपोज that कोई भी, अ, मान लीजिए पेन है, इस प्रकार से आप दो पेन ले लीजिए, उसके बाद पांच पेन ले लीजिए, आप उन बालक से बोलिए कि भाई पांच और दो ये मिलकर कितने हो गए, तो ये हुआ क्या हुआ, गतिविधि से जोड़ना, ठीक है। तो बिल्कुल ये पॉइंट भी आपका क्लियर हो गया। प्रजातांत्रिक राज्य व्यवस्था के अंतर्गत राष्ट्रीय चिंताएं समाहित करना, सबसे बड़ी बात यह है दोस्तों कि, आ, इसका राष्ट्रीय शिक्षा नीति का कहना है कि बालक अगर मान लीजिए कुछ नहीं सीख पाया तो जो राष्ट्र की यानी जो अपने देश की जो भी धरोहर है, जो है मान लीजिए विद्यालय ही रख लीजिए आप, तो विद्यालय की जो भी चीजें, जैसे मान लीजिए कुछ बालक देखे होंगे आप लोगों ने कि वो सीटें तोड़ देते हैं या कोई चीज, अ, पंखा तोड़ देते हैं, तो ये सारी चीजें उनके अंदर होनी चाहिए कि मतलब जो है ये हमारे देश की या हमारी जहां पर हम, अ, विद्यालय मेरा है अपना है, तो इसके बारे में उनके अंदर जागरूकता होनी चाहिए और कोई भी इस प्रकार की घटना न करे जिससे वहां पर नुकसान हो सके, ठीक है। तो ये जानना सबसे, अ, महत्वपूर्ण हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, कह रहा है।
राष्ट्रीय पाठचर्या से संबंधित परीक्षा उपयोगी प्रमुख बातें भाई, देखिए भाई ये परीक्षा उपयोगी हैं, ये आपके एग्जाम में आ सकती तो बिल्कुल ध्यान दीजिए इस पे। पहला पॉइंट कह रहा है मोटी किताब की बजाय वास्तविक ज्ञान दिया जाए, मातृभाषा को महत्व दिया जाए। इसका कहने का मतलब भाई मोटी किताब ये नहीं कि मतलब रामायण पढ़ा ही दी जाए और बालक को पता ही ना चल पाए, तो कोई मतलब है इससे नहीं, मतलब है ना भाई। तो इसका ये मेन मतलब यही है, मकसद यही है कि मोटी किताब की बजाय वास्तविक ज्ञान दिया जाए। वास्तविक यानी रियल में जो उसके साथ घटित हो रहा है या दोस्तों जो समाज के साथ वो पर्टिकुलर देख पा रहा है, तो इन सारी चीजों को जब आप क्लास में इन्वॉल्व करेंगे तो चीजों को बेहतर तरीके से बालक सीखेगा भी और इंटरेक्ट भी करेगा। दूसरी बात यहाँ कह रहा है मातृभाषा को महत्व दिया जाए, यानी जो बालक की मदर टंग है, मातृभाषा है, यानी जिस भी भाषा में बालक बात करना चाहता है उस भाषा का महत्व देना चाहिए, उसमें बात करने का पूरा अवसर उसे भी देना चाहिए। और दूसरी बात ये भी कि उसको बालक का सम्मान करना सबसे बड़ी आपके लिए बात हो जाती है, ठीक है। फिर नेक्स्ट है सांस्कृतिक कार्यक्रमों का उद्देश्य मनोरंजन के बजाय संस्कृति को दिखा आ, सिखाना सिखाना होना चाहिए। यानी दोस्तों जो दिखाया जाए वो संस्कृति में वो खुद अपने रियल लाइफ में उस चीज को करे भी, ठीक है। तो जैसे वो आपका आ, आप लोगों ने इंटर में पढ़ा होगा कि आ, प्रभाव शब्द वाणी का नहीं बल्कि सदाचरण का पड़ता है। तो ये ऐसा नहीं कि आप लेक्चर दे दें और खुद न पालन करें तो वो प्रभाव आ, किसी पर भी नहीं पड़ेगा, तो खुद करके दिखाएंगे तो ऑटोमेटिकली सभी पे लागू हो जाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट है पाठ्यक्रम को व्यवहारिक बनाने पर जोर दिया जाए। तो बिल्कुल क्या है, पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, व्यवहारिक मतलब उसके आ, समाज से जुड़ा हुआ होना चाहिए, व्यवहार से जुड़ा होना चाहिए। तो ये कहना चाह रहा है पाठ्यक्रम कैसा होना चाहिए, पाठ्यक्रम जो है व्यवहारिक होने का मतलब ये हुआ है दोस्तों कि उसके समाज से, मान लीजिए आप लोगों ने देखा होगा कि छोटी क्लास की जो भी बुकें होती हैं उसमें क्या होता है कि यहाँ पर तालाब बना होगा, फिर इधर घर बना होता है, तो इससे क्या होता है बालक उन चीजों से क्या करता है, इंटरेक्ट करता है, तो वो अपने आप को महसूस करता है कि ऐसे मेरे यहाँ भी है, तो वो चीजों को बेहतर तरीके से समझता है। तो व्यवहारिक का मतलब ये हुआ कि पाठ्यक्रम जो भी बनाया जाए, जो भी करिकुलम इस्तेमाल किया जाए, तो दोस्तों कैसा होना चाहिए, व्यवहारिक का मतलब ये हुआ कि उसके आसपास की चीजों से जुड़ा हुआ होना चाहिए। नेक्स्ट है शिक्षण में विविध कह रहा विभिन्न शिक्षण सूत्रों का प्रयोग करना चाहिए। अनुभव और जिज्ञासा जिज्ञासाओं कक्षा में स्थान दिया जाना चाहिए। यानी दोस्तों शिक्षण में क्या है, विभिन्न शिक्षण सूत्रों का प्रयोग करना चाहिए। यानी मान लीजिए बालक को जिस कोई चीज नहीं समझ में आ रही तो ऐसा नहीं है उसको दूसरे तरीके से आप पढ़ाइए, उसको जिस हिसाब से लगे, यानी लचीला भी यहाँ भी होना चाहिए। यहाँ लचीला किस प्रकार का शिक्षण होना चाहिए, लचीला होना चाहिए, मतलब जिस हिसाब से बालक हो उसके अकॉर्डिंग चीजें प्रोवाइड करनी चाहिए। फिर कह रहा है जिज्ञासा, यानी जिज्ञासु बनाना चाहिए। यानी मान लीजिए बालक, सपोज that बालक कोई क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, तो ऐसा नहीं कि उसको हतोत्साहित कर दे वहीं पर, हतोत्साहित न करें, प्रोत्साहित करें। अगर वो क्वेश्चन पूछ रहा है तो उसको पूछने का मौका दें और अवसर दें, जिससे बालक ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन आपसे करेगा। तो जाहिर सी बात जब क्वेश्चन करेगा तो इसका मतलब हुआ ये कि जो भी आप कंटेंट प्रोवाइड कर रहे हैं उससे बालक इंटरेक्ट कर रहा है, चीजें समझ में आ रही, तभी तो आपसे क्वेश्चन कर रहा है। तो इसलिए प्रश्न पूछने के लिए क्या है, जिज्ञासु का मतलब ये हुआ जानने की इच्छा। जिज्ञासु का मतलब क्या हुआ, जानने की इच्छा उसके अंदर जो है प्रबल करनी चाहिए, बढ़ाना चाहिए। लैंगिक विविधता एवं लैंगिक रूढ़िवादिता, दोस्तों ये बिल्कुल हर बार इससे क्वेश्चन आता है कि लड़का है लड़की है, अला ऐसे आप लोगों ने क्वेश्चन देखा होगा, तो ये क्वेश्चन आता है, हर बार आता है, जिसमें लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है कि आप महिलाएं आपको ये काम करने, आप पुरुष हैं आपको ये सारे काम करने, तो ये जेंडर रूढ़िवादिता को दर्शाता है। ध्यान दे भाई, करा मनोवैज्ञानिक का ऐसा मानना है कि बालक एक बालिकाओं में उत्पन्न क्षमताएं चाहे वो शारीरिक या मानसिक हो समान होती हैं या भिन्न हो, शारीरिक कह रहा विशेषताएं होती हैं। दोस्तों ऐसा नहीं है जो कहते हैं कि कुछ लोग भाई लड़कियां गणित नहीं पढ़ सकती, साइंस नहीं पढ़ सकती, तो ये गलत बात है। यही कहा गया इसमें कि मनोवैज्ञानिक का ऐसा मानना है कि बालक और बालिकाओं में उत्पन्न क्षमताएं चाहे उन कह रहा मानसिक हो समान होती है। ये दोनों जो तो क्या होती है, शारीरिक और मानसिक दोनों क्या होती है, समान होती है। ऐसा नहीं कि मतलब लड़कियां ही ऐसा कर सकते हैं, लड़के ऐसा कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं भाई, ठीक है। नेक्स्ट करा समाज में व्याप्त ऐसे विचार जो पुरुष महिलाओं के में भेद करते हुए या मानते हुए कि पुरुष अधिक क्षमतावान है, उसे लैंगिक रूढ़िवादिता कहती है। मतलब समझाया गया दोस्तों, अभी हमने बताया कि आप महिला हैं आप ये काम कर सकते हैं, आप पुरुष हैं आप ये काम कर सकते हैं, तो इसे ही क्या कहते हैं, लैंगिक रूढ़िवादिता कहते हैं या लैंगिक रूढ़िवाद धारणा भी कहते हैं, ठीक है। फिर एनसीएफ 2005 यह सुझाव दिया है कि लैंगिक रूढ़िवादिता एक सांस्कृतिक एवं सामाजिक रूढ़िवादिता तो है ही, परंतु इस तरह की रूढ़िवादिता विद्यालय प्रवेश में भी देखने को मिलती है। आप लोगों ने बिल्कुल देखा होगा दोस्तों, विद्यालय में भी ये सारी चीजें देखने को मिलती हैं कि आप, आप लोगों ने देखा होगा कि जैसे क्लासरूम में होती है, क्लासरूम में क्या होता है कि आप अगर लड़की हैं तो आपसे कहा जाएगा कि भाई क्लास, अब तो हमें नहीं पता भाई झाड़ू लगवाते कि नहीं, पहले लड़कियों से झाड़ू साफ सफाई करवाते थे और जो सीट वगैरह या चेयर वगैरह कुछ लाना होता था तो लड़कों को बुलाते थे। तो ये कहीं ना कहीं ये इंडिकेट करता है कि नहीं आप ही झाड़ू लगाएंगे क्योंकि आप महिला हैं। तो ये जो रूढ़िवादी धारणाएं हैं इनको बिल्कुल खत्म करने की बात कही गई एनसीएफ में, ठीक है। तो नेक्स्ट पॉइंट है आपका, देख लीजिए, ध्यान दीजिएगा, कह रहा एनसीएफ 2005 द्वारा दिए गए लैंगिक रूढ़िवादिता के सुझाव निम्नलिखित इस प्रकार से हैं। भाई किस प्रकार से हैं, ध्यान दीजिए भाई। कह रहा तुलना, असमानताओं, अंतर आदि को बालक और बालिकाओं से संबंधित हो उनको पाठचर्या में स्थान नहीं दिया जाना चाहिए। यानी दोस्तों जो इस प्रकार के इंडिकेट कर रहे हो, परंपरागत चीजें चली आ रही हो कि आप महिला आप पुरुष हैं, जो इस चीज को दर्शा रहे हैं कि आपको ये काम डिवाइड कर दिए गए कि आप महिला हैं आपको यही काम करने, तो इस प्रकार के जो भी कंटेंट हैं वो पाठचर्या में बिल्कुल समाहित नहीं होने चाहिए। अगर हो गए तो समझ लो फिर, ठीक है। तो यही कहा गया है। फिर नेक्स्ट आपका पॉइंट कह रहा है कक्षा में प्रयोग किए गए उदाहरण एवं शिक्षण सहायक सामग्री पक्षपातपूर्ण नहीं होनी चाहिए। यानी किसी भी प्रकार का, बस सेम बात वही है कि किसी भी प्रकार का पक्षपात नहीं होना चाहिए कि आप महिला हैं, आप लड़की हैं, आप लड़का हैं, तो ये सारी चीजें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और दूसरी बात, पाठचर्या दोस्तों क्या है कि दूसरी बात ये भी कहा गया है कि जो क्लास में बैठने की व्यवस्था हो उसमें भी ऐसा नहीं हो कि आप लड़की हैं आपको यहाँ बैठना है, आप लड़के हैं आपको यहाँ बैठना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें भी खत्म करने की बात कही गई है। नेक्स्ट है आपका लैंगिक रूढ़बद्धता को समाप्त करने के लिए बाल केंद्रित शिक्षा, समावेशी शिक्षा द्वारा बालकों को शिक्षा देनी चाहिए। तो दोस्तों इसमें कहा गया लैंगिक रूढ़बद्धता को किस प्रकार से, यहाँ जहां पर बिना किसी भेदभाव, जब समावेशी कह ही दिया गया, समावेशी का मतलब ही होता है बिना किसी भेदभाव के शिक्षा प्रोवाइड करना, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो चाहे गरीब हो चाहे अमीर हो, सारे इक्वल होंगे वहां पर। तो बस यही बात मेन है। तो समावेशी द्वारा बालकों को शिक्षा प्रोवाइड कर देनी चाहिए, तो इसी के अंतर्गत आ जाएगा आपका, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है आपका, देख लेते हैं भाई क्या है। नेक्स्ट पॉइंट करा लैंगिक रूढ़बद्धता को समाप्त करने के लिए सांस्कृतिक कार्यक्रम, खेल, प्रयोगशाला सभी में समान स्थान। बस सेम बात अभी जो हमने बताया भाई कि किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करना चाहिए, या चाहे वो खेल का मैदान हो, प्रयोगशाला हो। प्रयोगशाला ऐसा नहीं कि प्रयोगशाला है तो वहाँ लड़कियां नहीं जा पाएंगी, वहाँ कुछ नहीं कर पाएंगी, तो ये सारी चीजें बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। सभी को समान अवसर दिए जाने चाहिए, चाहे वो गरीब लड़का हो चाहे अमीर लड़का हो, चाहे वो लड़का हो चाहे लड़की हो। तो ये सारी चीजें बिल्कुल खत्म करनी है कुल मिला के। लैंगिक रूढ़बद्धता का विपरीत लैंगिक सशक्तिकरण फिर अथवा महिला सशक्तिकरण है। बिल्कुल वुमेन एम्पावरमेंट की बात कह रहा दोस्तों। अगर दोस्तों इसको हम खत्म कर देंगे तो धीरे धीरे जो क्या है हमारे देश में महिला भी आगे आगे काम, हर एक काम में दोस्तों क्या करेंगी, कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगी। और आज देखिए, आप खुद ही देखिए, मतलब जो है आज हमारे देश में कितना लड़कियां हो या महिलाएं हो कितना सब आगे हो चुकी कि नहीं हो चुकी। तो ये धीरे धीरे जो विचारधाराएं थी इनको बिल्कुल खत्म करना है। तो यही एनसीएफ कहता है 2005, लिंग एक सामाजिक संरचना। दोस्तों ये लिंग आपका क्या है, सामाजिक संरचना है। यहाँ पर लिख के आ गया, गलत लिखा है भाई, लिंग एक सामाजिक संरचना नहीं है, ये यहाँ पर मिसप्रिंट है भाई, ध्यान देना। लिंग एक दोस्तों लिंग क्या है, अगर आपका जेंडर होता यहाँ पर तब भाई ये होता भाई जेंडर, ध्यान दे भाई जेंडर आपका जो अगर क्वेश्चन में ऐसे लिख के आएगा तो आप ध्यान देना, अगर जेंडर लिख के आएगा तो आपको सामाजिक संरचना मानना है, अदरवाइज लिंग लिख के आ गया, ध्यान देना ये क्वेश्चन आएगा और आपको बिल्कुल परेशान भी करेगा। तो लिंग लिख के आएगा तो आपको बताना जैविक सत्ता, क्या बताना भाई, जैविक सत्ता बताना। कैसे बताना भाई, ध्यान दीजिए, जैविक सत्ता बताना है इसको। तो जैविक सत्ता क्यों भाई, जेंडर इन दोनों का मतलब ही होता है लिंग, दोनों का मतलब होता ही लिंग है, लेकिन जेंडर इसलिए इसको सामाजिक संरचना माना गया है कि दोस्तों समाज के द्वारा बना दिया गया कि आप महिला हो, आप पुरुष हो, आप महिला हो आपको ये काम करने, आप महिला हो तो आपको ये काम करें, आप पुरुष हैं तो आपको बाहर के जैसे खेती बाड़ी करना है या अदरवाइज ऑफिस वाले काम करना है, आप महिला हैं तो आपको खाना बनाना है, घर के सारे काम करने। तो ये हो गया क्या है सामाजिक संरचना, ये जेंडर के अंतर्गत आता है। लेकिन यहीं पर दोस्तों जो लिंग आता है ये जैविक सत्ता इसलिए कहा जाता है कि इसके द्वारा हमें पहचान होती है, यानी कि आप महिला हैं आप पुरुष हैं, ठीक है। तो ये दोनों का मतलब लिंग ही होता है, लेकिन अगर लिख के आएगा जेंडर तो आपको सामाजिक संरचना मानना है, और अगर जैविक सत्ता लिख के आ गया तो आपको सॉरी लिंग लिख के आ गया तो आपको जैविक सत्ता मानना है। बस ये क्लियर करना था, ठीक है। देखते भाई नेक्स्ट पॉइंट है कोई। चलिए भाई बिल्कुल आपका आपका एनसीएफ भी आपका यहीं पर समाप्त होता है भाई।
तो आपको कैसा लगा बिल्कुल आप लोग कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।